नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोसों सनीदेब ने उठा लिए धनूश अब आपके जीवन काल में खुशी आने वाली है जिया दोसों आपको बता दें कि याशो में आपका पाश्वा पलटने वाले हैं आपके जुन काल में कई बड़ी इसी गटनाई होने वाली है जिनें जानकर आपके रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे यूँ कि हैं तो आप खुशी से जूम उठेंगे जिया दोस्तों वीडियो अती महत्पुन है इसलिए आप इन्हें चुपके शे एक बार जरूर देख लिएजएगा शुरू से लेकर आनता तक देखिएगा क्योंकि बड़ी ही महत्पुन जार करें आपको वीडियो के मद में भी मिलने वाली है तो दोस्तों इन्हें थोड़ा शाबी आप मिश्णा करें दोस्तों आपको बता दें कि यह वीडियो का निर्मान आपके जूंकाल में खुशियां लाने का मक्ष़ा दे जए दोस्तों अगर आप वीडियो को सुरू से लेकर आन्ट तक देख लेंगे तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए वर्दान शेक करम नहीं होगा क्योंको दोस्तों आपको बिता दें कि दुख और शुक भाई भाई होते हैं कभी मनिशों के जोन में शुक होते हैं तो कभी मनिशों के जोन में दुख भी रहता है यह दोस्तों और ये अश्यमे गरों की जो इस्तती है आपके लिए शुक का शंकेत कर रही है ये अश्यमे दोस्तों आपको इन्हें शद्प्योंग में लाने की ज़द होंगी इसलिए आपसे निविधन यह है कि बीदियो को शुरूर से लेकर अंचा तक देखिएगा ये दो तो दोसों अंत तक देखिएगा उससे पहले दोस्तों जो भक्त वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉस में शच्चे मन से जाई शनीदेव लिखेगा गुरुजी का और भगवान शनीदेव का श्रीदा सिरबात प्राप करेगा तो मित्रों जरूर लिखेगा और यदि आप च अल पर स्लेट कर ले तो आई दोसों वीडियो को प्रारम करते हैं शुरुआत करते हैं भगवान श्रीकिष्ण के एक बहुती अच्छे ग्यान से दोसों एक बार एक राजा था वाजब भी मंदिल जाता था तो दो भिखारी उसके दाएं और बाएं तरफ बैठा करते थे दाइं तरफ वाला कहता था कि हे इश्वर तुने राजा को बहुत कुछ दिया है मुझे भी दे दे तो बाइं तरफ वाला कहता था कि हे राजा इश्वर ने तुझे बहुत कुछ दिया है मुझे भी कुछ दे दे दाई तरफ वाला विखारी बाई तरफ वाले शेक कहता है कि इश्वर शे मांग वो शबकी सुने वाला है बाई तरफ वाला जवाब देता है चूप कर मुर्क एक दिन राजा ने अपने मंत्री को बुलाया और कहा कि मंदिर में जो दाई तरफ विखारी बेड़ता है वो हमेशा इश्वर से मंगता है तो अवशी इश्वर की सुन लेगा लेकिन जो दाई तरफ बेड़ता है वो हमेशा मुझे ही मांग करता है तो तुम एशा करो कि एक खिर खाते काथे दुसरे विखारी को चीडाता हुआ बोलता है कि हट बड़ा भग्वان तुझे देगा या देख राजा से मांगा और मुझे मिल गया खाते काते जब इसका पेट भर गया तो दोस्तों वह विखारी बचे वे खाने को उश विखारी को और देखे कहता है ले पकड तू भी खाले मुर्ख अगले दिन जब राजा आया तो देखा कि बाई तरफ वाला विखारी तो आज भी वे शाही बेटा है और दाई तरफ वाला विखारी गायब है राजा चोकर उशेप पुझा कि क्या हुआ तुझे खीर से भराबरतन नहीं मिला बिखारी ने बोला जी हाँ मिला था बहती श् को देकर कहा मुर्ग हमेशा कहता रहता है कि इश्वर देगा इश्वर देगा ले खाले तो फिर राजा मुश्करा कर बोला अवश ही इश्वर ने उशे देही दिया जिया दोस्तों क्योंकि दोस्तों उस बरतन में श्वर्ण के मुद्राइं भी थे जो कि अंदर में थे वह वह भिकारी वहां से चला गया और वह जाकर अपने जुनकाल में बहुत यच्छी जिन्दकी जीने लगे तो दोस्तों भगवान पर जो भी वेक्ति विश्वास रखता है उन्हें भगवान अवशी देता है तो दोस्तों या कानिश अपने जुनकाल में शीख मिली हो भगवान पर भरशा हुआ तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शाल लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्ष में लिख दें जैश रिकिष्णा राधे राधे वाए दोस्तों से के अब कर लेंगे तो दोस्तों भगवान श्रिणदेव इस जिनम्म में नहीं पलकि आज जिवन आपके शात रहेंगे ज़्यादोसों तो आई दोस्तों बात करते हैं जया दोसों हम आप शुबी को बता दें कि भगवान शुन्देप अब आपके घर आने वाले हैं जिनसे दोस्व आप शुबी की जुनकाल में बहुती बड़ा बड़ा चमतकार होने वाले हैं रोके वे काम शमे पर पूरा होने वाला है जिया दोसों गरह इस्तिती आपके लिए भ परदान शावित होगा कि अश्मेग घर के बड़े बजुर्ग नहीं बलकि भगवान शुन्देप का वास उनकी जुनकाल पर रहने वाले हैं जी दोस्तों हम आप शुब को बता दें कि अब शुब कोई शुब समचार आपको मिल सकता है क्योंकि भगवान शुन्देप के अश्रानी होगी युवाओं को अपने योगता के नुरूप उचित परड़ाम भी हासिल होने वाले हैं वह दोस्तों भगवान शुन्देव न्याय की देपता है और यह आश्में आपकी जुनकाल में बहुत परणाली में कुछ परवर्तन लाएं इस यह आप श्रकारत्म परिडाम हाशिल कर शकते हैं दोस्तों घर में कोई मांगलिक कारे के आयोजन शमंदी और जनाएं भी बनेंगी भगवान शुन्डेप का शिरबाशी आप शुनकाल में बहुत अच्छी घच्छी घटनाएं आने वाले तीन दिनों के अंदर होने वाले हैं दोस्तों खुशी बहुत अच्छा रास्ता मिलेगा बहुत अच्छा मोका मिलेगा जिनमें अगर आप चलेंगे तो दोस्तों यकीन मानिए आपकी मंजिल आप शेद दूर नहीं होगी जया दोस्तों हम आप शुकू बता दें कि आप व्यक्तिगत कारियों पर ध्यान देंगे और उनमें अच्छे समय होंगे उनके लिए आप शमय निकालें और अपना दाइरा बढ़ाएं इसे दोस्तों कुछ नई जानकरियां तथा उपलग दियां आपको आशिलोंगी आप तनाव मुक्त तथा उर्जावान यश्मी महशूश करने वाले हैं आपको बता दें कि बहुत अच् आपकी विशेस रूची भी रहेगी किसी विवायों के शदिस के लिए अच्छा रिष्टा आने की शमावना बर रहे हैं जिनसे घर में खुशियों भरा माहौल रहेगा ज्या दोस्तों आने वाले श्मी में भगवान शुनदेव के श्रुवाज से समाजिक अत्वाराय नि आने वाला है और उन्हें बहुत ही राहत महशुष होगा दोस्तों आपको बता दें कि जो लोग अपने जिवनकाल में बहुत ज़्यादा परिशान है दोस्तों यह श्मी आने वाले तीन दिनों के अंदर भगवान शुनदेव के शब्शे खाश मंत्र ओम शह शंचराय नम करते रहना है शुनदेव के भक्ति बाव पर यकिन करना है दानपून करना है इसे दोस्तों भगवान शुनदेव आपके उपर हमेशा किरपा बर्शाते रहेंगी दोस्तों आने वाले तीन दिनों का जो शमय होगा अधिकतर शमय घर परिवार कि शुक्षिवदा शमंदी वस्तों की खरिदारी में भी शमय वहतित हो जाएगा किसी नहीं दिखी शमन्दों की शमस्या हल करने से आपकी विशेज भूमिका उनमें रहने वाली है जो दोस्तों इसे आपकी छवी और व्यक्तितों में और अधिक निकार आएगा शब आपका बहुत यदा शमान करेंगे और दोस्तों आपका मान शमान कुछ ऐसा होगा कि आप खुले नहीं शमाएंगे जो कि आपकी जुनकाल में इतनी बड़ी खुशकब्रियां आप शबी को मिल रही है नहीं नहीं योजनाएं और कारियों के परती आपकी रूची बढ़ने वाली है जो दोस्तों बगवान श इता परशन रहेगा जैदोस्तों दिल घलगध हो जाएगा और इसमेर शारा परिवार जूमने वाले ही वे दोस्तों आने वाले शमय में बगवान श्रणिदेव का चमतकार आपके फूरे घर परिवार पर हैगा पूरा घर परिवार में खुश्यां बरशेंके रोशमय करने में उनकी खुशी और आत्मबल बढ़ेगा तो दोस्तों जरूर आप इन पर ध्यान दें भगवान श्रीदेब यहीं चाहते हैं कि गर परिवार में मिल बेटकर शबी बातों को सुने शबी बातों को बोले मन हलका करें शब बातें शमय पर पूरी होंगे शबी शबने य अनुकाल में ऐसे खुशियां आएंगी कि दोस्तों आपने इन्हें कभी शबने में भी नहीं सोचे होंगी हम आपको बता दें कि अगर आपको भगवान श्रीदेव पर विश्वास है तो दोस्तों इस वीडियो को एक प्यारा शालाइक आप आवश किजिएगा जया दोस् श्रीदेव के नई उपलवधियां लेकर आ रहा है आएज के शादों पूरी ऊछाव अफिर आत्मिश्वास से अपने कारियों के प्रति शमर्थ पित रहें अस्तल पर जाने का भी प्रोग्राम बनेगा शाथे साथिज्व को बता काम की अधिक्ता की वज़शे कभी कभी आपको गुष्टा तो आएगा लेकिन दोस्तों कभी भी आपको इसके उपर कोई गलत कदम नहीं उठाना है अगर आपको मन परिशान हो तो दोस्तों वश्ट में आपको कोई भी निरले नहीं लेना है क्योंकि यह जो कारत हैं यह जो नकारत्मक कारत हैं के आपके कारियों को धोस्त कर देंगी तो भगवान श्रुदेप के इन बातों का घ्यान रखें इन बातों का ध्यान रखें इसमे लोफ लाइफ के लिए श्रमी बहुत यहां अच्छा रहेगा गर का वातारण वहती वहती है अच्छा है शाथे स्वास्त की बात करें तो दोस्टों भगवान शुनदेप के शुरबाद से तनाव पर चिंता लेने से आप परहेज करें क्योंकि यह में शुन देत्स किसी के लिए प्रिशान नहों जिए दो सुनुए